शब्रिये ठटिक समाज हाडोती संभाग के शपतगर्ण समारो परीचे सम्मेलन और आज विशेश रूप से दुल्डवनाज जी संत के नाम से मैला चात्रवास का सिरान्यास मैं इसके लिए समाज के सभी बंद्रों को बहुत बहुत शुपकाम मैं देता हूं बधाय देता हूं शत्री खटक समाज जिसका गोरोशारी इतियास रहा है गोरोशारी परंप्रा रही है और आज भी समाज में व्यापक परिवर्तन समाज में हुआ है लेकिन अभी हमें और परिवर्तन करना है समाज में और नई दिशा बनानी है ताकि आने वाले समय के अंदर इस समाज का नोजवान देश और प्रदेश में देता करें कि अधिक समाज हमेशा है कि सामाज में परिवर्तन का अग्रणी राह है तो समय काल के मुसार को जहां वो शक्रता थी समाज की रक्षा करने कि वां समाज की रक्षा करने का काम किया लेकिन अभी और परिवर्तन करना है कि जिस तरीके से हमारी बेटियां देश में नाम कर रही है जाए अंतिक्ष हो जाए जमीन हो जाए फ्राइटर प्लेन हो जाए अंतिक्ष हो विज्ञान हो टेक्नोलोजी हो उद्योग हो व्यापार हो प्रशाष्जिक सेवा के अधिकारी तमाम शित्नों के अंदर एक बहुत बढ़ा परिवर्तन मैं देख और यह परिवर्तन सब के सामुज प्रियासों से होता है अगर हम एक बेटी को पढ़ाते हैं तो पुरा परिवार को पढ़ाते हैं और इसलिए आपने आज बहुत शुप काम शुप किया है मुझे पता है कि मैं पहले सोचता था कि यह जो महिला चात्रावास बनता है उसका ठीक से उप्योग होता नहीं होता है लेकिन आज जब मैं सिंटेटिक ट्रेट के उठाटन से घर की ओर जा रहा था तो मुझे पांच लड़कियां मिली जो पेदर पेदर उस्टेटिक ट्रेट के उठाटन में से जारे थी आज गाओं के परिपेक्ष कि थी मैंने गाड़ी रोका मैंने बेटिया कहां की रहने वाली हो उन्ने का सुन्तान को की एक निका जाड़गाउं के एक निका दिगोद की मैंने तुम अलग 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 रेदियो एक साथ कैसे इकट्टेव का आई कि हम देव नाराएं चात् साथ इकट्टेव करा हैं कि शायद वो छात्रावास मों होता तो वो उच्छी शिक्षा करने यहां पड़ने आते हैं उनके परिवार के दोगभी निलेशते हैं कोई डोक्टर की तैयारी कर रही थी कोई का आई एस बनने का सपना था कोई का है टिन मेंने का सपना था जब स और मुझे अज़ लगा कि युदे निचा रहा में चैट्रावास बनता है उसका कितना बड़ा हू्क थो गंग है को दिनों पहले में भील समाज के बालिका चात्रावास के उखाटन में लिया, अब आप जानते हैं भील समाज बहुत गरिब समाज है जंगल में रहने वाला समाज है आर्थी गुप से सबसे कम्योर समाज है तो में उठाटन करने गया तो उन्हें कहां कि इसका खर्चा कितना आएगा इसका अब करोल कि आप लोग डेर्ड़ करोर कहां से क्टा करोंगे उन्हेंगा साब आपने चालीस लाग तो इकटे कर लिया है और तो मैंने का आप बनाओ शात्रवास पूरा होगा और उसका काम शुरू हो गया शात्रवास पूरा बनने के होगा जब वहां बालिकार पड़ेगी भील समाज की तो उच्छी श्क्षा प्राप्त करके कहीं के नितुत करें और इसलिए मैं जब अद्यश जी से बात कर रहा था तो मैंने अद्यश जी को का कि मैंने का यह चात्रवास इसी सम्मेनल पूरा होना जाय है और सब्भी प्रयासों से ओना जो जिसकी शम्ता हो उस शम्ता के नुसार हो ना जिए कोई कोई एक लगाएगा कोई बुरी सीमेंट लगाएगा दीले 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 हम इस चात्रावास को पूरा करें और चात्रावास में जो ग्रामिंट परिपेक्ष की लड़किया है जिनके माता-पिता इतने आर्थिक उससे सक्षम निये कि वह यहां पढ़ने भेलते एक तो आर्थ पर लेकर नोजवान तो पढ़ लेता है कि एक अच्छी शुरुवात भी है और शुरुवात को पूरा करना हम सब का दाहिता है मैंने ऐसे मनोच जी को कहा था मैंने का मनोच जी बड़े सेट आनमी हैं डोक्टर हैं करी तो उन्हें गोष्णा खंजुशाई से मैंने तो एक करोड़ उपे के लिका था हूं लेकिन जो कुछ भी किया उसके लिए मैं उनको धन्यवाद देता हूं और मेरी भी कोशिश होगी कि पित्ती बार मैंने पेशा दिया था पर लगानी अद्रेश नी लगानी न और समाजों में लगया इसमें क्यों नी लगा मुझे पता नहीं आपकी कम्जोरी तो नहीं पतो हो सकता है कि कारण होंगे लेकिन आप मिश्री मानों मैंने 15 लाग बोने तो पंदा लाग ही दुमाद और अध्यजी ने भी बात कहीं कि सारे कम्रों का निर्वान में एक कम्रे के निर्वान में खर्चा एक निर्वान के खर्चे में डाइलाग खर्चा आता है और कोशिशों नीच यह कि कोई डाइलाग कोई सवालाग मिलकर इस सम्मेलम में जब जाएं तो मरोजी सबको पेढ़ना देंगे कि वे दस कम्रों का तो अद्देश जी ने का कि हमारे पास पेशा आ गया है ऐसा मुझे अद्देश जी ने उबद करा है चार कम्रों का मनोजी ने कर दिया है तो चार और दस चोदा होगे दस कम्रे में करा दूंगा तो कि अच्छी सोगे देखिए ऐसा है कि मेरे लिए सब समाज बनाबर है जो और सब को समान रूप से देखना एक जनप्रतिनी का दायति पर होता है कि दस लाग दस करोड़ दस लाग में दुमा बाकि मैं राजिस्वा सदस्य से करा दूंगा और तुम लाकर आपके पच्छीश लाग रुपया हो जाएगा जिसे दस कम्रें बन जाएगा और उसको चलाने की एक अच्छी परंप्रा भी मनोज जी ने बताई बहुत अच्छी कि सोसूर के आदमी आटी जेस करता रहेगा हर मेने तो उसको चलाने का खर्चा भी निकल जाएगा तो जब एक बार एक सात्रावास बनेगा तो और प्रेंड़ना होगी कुछ मनोज जी बताएंगे को दिल्ली के बड़े सेट को उनको बलाकर भी बात करेंगे मदन दिलावर जी भी ऐसे मंती रहें बहुत सालों तक मंती रहें उनके भी संपक हैं तो सबके संपक से चात्रावास का निर्माण हो और कोटा क्योंकि एड्यूकेशन सीटी है देश भर का विध्यातिया पढ़ने आता है कि इसने हमारा दाइत हो जाता है कि यहां पर बाली का चात्रावास बना है और दूर राज के देश के कोई गाउं से भी आये तो अपनी बेटी को यहां चात्रावास रुक में रखकर अच्छी शिक्षा संस्कार मिले ऐसी मेरी अपिक्षा है आप सभी को आज आपनी एक द कि इस तरीके के निर्माण में खर्चा ज्यादा हो जादा हो तो हम सब मिलकर इस चात्रावास को निर्माण पुरा करेंगे और मुझे आशा है जो हमारा लक्ष है जीवन के अंदर कि सामुटा के साथ मिलकर सम मिलकर समाज में सब एक दूसरे की मद्द करें समाज की अउधर्णा इसलिए बनी है ना समाज में कोई छोटा होता है ना सम समांता के साथ साथ शादि हो तो साम इग्यवास अम्मेदन में हो क्यों विलकर शादी संब परिवर्ण की दिशा है एक शादि में अगर कोई 10,003 करता है और शादी के 10 लाग के चार कंभ एंधर बनाता है तो वह पुन्य का काम होगा उसका नाम भी होगा तो ऐसे कई सामाजिक परिवर्तन समाज में होंगे और हुए हैं, हम 75 साल पहले और 75 साल के आप बात भी देखें हैं, तो कितना बड़ा परिवर्तन हुआ है, और ये समाज के सामोई प्रयासों से हुआ है, आप सब को बहुत बहुत शुक्तामना है, नए प्रदादिकारियों को भी बहुत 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 बढ़ाई कि उनकी कार्यकाल में, जो उनने सपना देखा है, वा चात्रावास का निर्मार भी हो, सामाज परिचे संबेदन भी हो, सामाज प्रयास संबेदन भी हो, और समाज में जो जो सामाजिक परिवर्तन करने के आउशकता है, उसको सब मिलकर साथ मिलकर करें आप सबको बहुत बहुत शुक्त कामना है बहुत बहुत आए